Top ten new isekai anime जिनके बारे में आपको शायद से ही पता होगा। तो ये वाला वीडियो हमारे top 10 Esekaianime का फोर्थ वीडियो है। इसके पहले मैं ऑलरेडी तीन वीडियो बना चुका हूँ Top 10 इसेकाई इसके बारे में। तो अगर आपने वो वाले वीडियो अभी तक नहीं देखे तो आप वो वाले वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। तो चलो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज की हमारा लिस्ट का पहला Anime है कुमा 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 बियर पंच। तो हाँ, मैं जानबूझ के तीन बार कुमा नहीं बोला, यही इस वाले Anime का नेम है। ये वाला Anime सेकंड सीजन है कुमा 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 बियर का। पता नहीं इन लोग ने तीन कुमा क्यों लगा दी इसके सामने, एक कुमा से भी काम चल जाता, कुमा बियर पंच बोल सकते थे इसको बेसिकली हम। तो इस वाले Anime के अंदर जो अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट रहती है, जो कि लगातार एक साल तक एक वर्चुअल रियलिटी वाला गेम खेलती है, like a fantasy world game, जिसको लगातार खेलने के बाद में जो गेम के एडमिन रहते हैं वो अपने मेन प्रोटैगनिस्ट को एक बेयर की आउटफिट गिफ्ट करते हैं। उस वाले आउटफिट को पहनने के बाद में अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के पास में कुछ ज़्यादा एक्सट्रीम स्किल्स और पावर बूस्ट आ जाता है, लेकिन वो आउटफिट देखने के लिए थोड़ा सा अजीब टाइप रहता है, इसलिए अपना मेन प्रोटैगनिस्ट को पहनता नहीं है। लेकिन जो गेम का एडमिन रहता है ना, वो अपने मेन प्रोटैगनिस्ट को वो भालू वाली आउटफिट पहना के एक वर्ल्ड में रिकार्नेट कर देता है, जहाँ पर स्टार्टिंग में अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट को लगता है कि वो किसी और गेम के अंदर आ चुके हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद उसको पता चलता है कि ये वाला वर्ल्ड कोई वीडियो गेम वाला वर्ल्ड नहीं है और बेसिकली वो इस वाले वर्ल्ड के अंदर रिकार्नेट हो चुकी है। तो अब कैसी अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट इस वाले वर्ल्ड के अंदर सर्वाइव करती है और क्या वो फाइनली अपने रियल वर्ल्ड में कभी वापस भी जा पाएगी, ये सारी चीज़ें आपको इस वाले Anime के अंदर देखने को मिलेगी। तो अगर आपने स्वॉर्ड आर्ट ऑनलाइन देखा है तो आपको ये वाला Anime भी डेफिनेटली पसंद आएगा। Number two, farming life in another world. तो ये वाला Anime भी मेरा one of the favourite isekai anime है। ये वाला Anime बाकी Esekaianime से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। इस वाले Anime के अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है वो उसकी पूरी ज़िंदगी में बस बीमारी रहता है और बीमार होकर मर जाता है। और मरने के बाद जब अपना मेन प्रोटैगनिस्ट गॉड के पास जाता है तो गॉड उसको बोलता है कि तुम्हारी ज़िंदगी मेरे वजह से ख़राब होगी, क्योंकि मैंने बचपन से ही तुमको एक वीक बॉडी दी और जिसके चक्कर में तुम्हारी पूरी लाइफ बीमारी में कट गई। तो अभी मैं तुमको एक सेकंड चांस देना चाहता हूँ। जहाँ पर अपना मेन प्रोटैगनिस्ट गॉड को बोलता है कि मैंने बचपन से ही टीवी पे बहुत सारे फार्मिंग शो देखे और मेरे बचपन से इच्छा थी कि मुझे एक फार्मर बनना है, तो मुझे ऐसी जगह पर रिकनेक्ट करो जहाँ पर मुझे कोई भी डिस्टर्ब नहीं करे और वहाँ पर मैं आराम से अपनी खेती कर पाऊँ। तो उसके बाद अपना मेन प्रोटैगनिस्ट दूसरी दुनिया में रिकनेक्ट हो जाता है जहाँ पर वो फार्मिंग करना शुरू कर देता है। तो ये वाला Anime थोड़ा थोड़ा क्लैश ऑफ क्लैंस और माइनक्राफ्ट जैसा बन जाता है स्टार्टिंग में। ओवरऑल इस वाले Anime की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा मस्त Anime है। इस वाले वर्ल्ड के अंदर जैसे जैसे अपना मेन प्रोटैगनिस्ट प्रोग्रेस करता है वैसे वैसे ये वाला Anime काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जाता है। तो ये वाला Anime आपको डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। Number three, camp fire cooking in another world. तो ये वाला Anime कुकिंग और इसेकाई इन दोनों Anime का कॉम्बो है। तो इस वाले Anime के अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है जो कि एक कुक रहता है और वो किसी गलती की वजह से इस वाले वर्ल्ड के अंदर समन हो जाता है। इसकी वजह से अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के पास में बस उसकी कुकिंग की स्किल्स के अलावा कोई भी स्किल्स नहीं रहती है। लेकिन अपना मेन प्रोटैगनिस्ट एक मिथिकल बीस्ट को अपने हाथ का खाना खिला देता है। उसके बाद से अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के पीछे वो वाला मिथिकल बीस्ट लग जाता है। एक टाइप से दोनों की एक पार्टी बन जाती है। तो अभी कैसे अपना मेन प्रोटैगनिस्ट बस अपनी कुकिंग की स्किल्स का यूज करके इस वाले वर्ल्ड के अंदर सर्वाइव करता है। ये वाला Anime काफी ज्यादा मजेदार और थोड़ा सा यूनिक टाइप का Anime है, तो आपको ये वाला Anime भी डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए।
Number four, the reason why really Anna ended up in Duke's mansion. पता नहीं यार आजकल के इसेकाई Anime वालों को क्या हो गया, इतने बड़े बड़े नाम रख देते हैं। तो चलो बात करते हैं इस वाले Anime के बारे में। इस वाले Anime के अंदर हमको एक फीमेल लीड कैरेक्टर देखने को मिलती है जो कि मरने के बाद में दूसरी दुनिया में रिकनेक्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है, जिस वाली दुनिया में वो रिकनेक्ट होती है वो वाली दुनिया की नॉवल उसने ऑलरेडी रीड करी रहती है। बेसिकली वो एक नॉवल की दुनिया में रिकनेक्ट हो जाती है जिसकी स्टोरी उसने ऑलरेडी पढ़ी रहती है। लेकिन इस वाले नॉवल की दुनिया में वो एक साइड कैरेक्टर बन के रिकनेक्ट होती है। लेकिन अपने मेन प्रोटैगनिस्ट का लक इतना खराब रहता है कि जिस वाले साइड कैरेक्टर में वो रिकनेक्ट होती है उस वाले साइड कैरेक्टर की डेथ होना ऑलरेडी लिखा हुआ रहता है नॉवल के अंदर। तो बेसिकली अपना मेन प्रोटैगनिस्ट उसके रियल लाइफ में तो मर चुका है और यहाँ पर नॉवल के वर्ल्ड में भी उसका मरना तय है। लेकिन अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट सैड नहीं होती और वो तय कर रही थी कि वो पूरी की पूरी नॉवेल की स्टोरी चेंज कर देगी। तो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट अपनी डेथ से बचने के लिए पूरी की पूरी वर्ल्ड को चेंज कर देती है और इसी चेंजेस की वजह से पूरी की पूरी स्टोरी का एंड he बदल जाता है। तो ओवरऑल Anime काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, लेकिन आपको इसको टाइम देना पड़ेगा। स्टार्टिंग में तो काफ़ी स्लो फेज में चलता है, लेकिन जैसे जैसे आप इस वाले Anime के एपिसोड देखते जाओगे वैसे वैसे इसकी स्टोरी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। Number five, I somehow become a stronger by raising a farming related skills. तो ये वाला Anime भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग Anime है। इसके अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है वो भी एक फार्मर रहता है जिसके पास बस फार्मिंग रिलेटेड स्किल्स रहती है। ऐसे ही वर्क करते करते एक दिन अपने मेन प्रोटैगनिस्ट को पता चलता है कि बस फार्मिंग करने की वजह से वो कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बन चुका है। एक टाइप से ये वाला Anime इसेकाई Anime नहीं है, लेकिन इसके अंदर आपको फैंटेसी और इसेकाई वाली सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो हाँ, आपको ये वाला Anime भी डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा यूनिक और काफ़ी ज़्यादा अलग अलग चीज़ें इसमें दिखाई गई है। Number six, saving eighty thousand gold in another world. तो इस वाले Anime के अंदर भी आपको फीमेल लीड कैरेक्टर देखने को मिलती है। हर इसेकाई Anime की तरह इस वाले Anime की शुरुआत भी अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट के मरने के बाद ही होती है। अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट की दूसरी दुनिया में रिकनेक्ट होने के बाद में उसको पता चलता है कि इस वाले दुनिया से वो अपनी रियल लाइफ वर्ल्ड में भी वापस जा सकती है। बस उसको ज़ोर से चिल्लाना है कि मुझे मेरी दुनिया में वापस जाना है और वो एकदम से टेलीपोर्ट हो जाएगी। और हाँ, एक बार अपने मेन वर्ल्ड के अंदर जाने के बाद भी अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट वापस से इसेकाई वर्ल्ड के अंदर भी आ सकती है। इसी चीज़ का फ़ायदा उठा के अपनी मेन प्रोटैगनिस्ट सोचती है कि क्यों ना इस वाले वर्ल्ड के अंदर अस्सी हज़ार गोल्ड जमा करे और उसको अपने रियल लाइफ वर्ल्ड के अंदर लेके जाए। तो ओवरऑल इस वाले Anime की स्टोरी इसी चीज़ को फॉलो करती है कि कैसी अपने मेन प्रोटैगनिस्ट अस्सी हज़ार गोल्ड जमा करती है और क्या वो फाइनली सारे के सारे गोल्ड को अपनी रियल लाइफ वर्ल्ड में लेके जा सकती है। इस वाले Anime के प्लॉट पे मत जाना कि आपको पता है कि हर एक किसी के Anime का प्लॉट सिमिलर ही रहता है, तो आपको ये वाला Anime भी डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। नंबर सात, summon to the another world for second time. तो इस वाले Anime के प्लॉट के बारे में तो आपको इसके नाम से ही पता चल गया होगा। तो बेसिकली ये वाला Anime सीजन टू है summon to the another world इस वाले Anime का। इस वाले Anime के अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है वो पहली बार भी किसी इसेकाई वर्ल्ड के अंदर जाके अपनी रियल लाइफ के वर्ल्ड में वापस आया रहता है। लेकिन एक दिन क्या होता है, अपना मेन प्रोटैगनिस्ट अपने स्कूल के अंदर बैठा रहता है और एकदम से वहाँ पर एक पोर्टल खुल जाता है और अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के साथ साथ उसके क्लासमेट में दूसरी दुनिया में भी कनेक्ट हो जाते हैं। इस वाले चीज़ से बाकी लोग खुश हो ना हो, लेकिन अपना मेन प्रोटैगनिस्ट काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि यार उसको इस वाले वर्ल्ड के बारे में ऑलरेडी पता रहता है। तो अभी क्या अपना मेन प्रोटैगनिस्ट इस वाले वर्ल्ड के अंदर से सेकंड टाइम अपने रियल लाइफ वर्ल्ड में वापस जा पाता है और ऐसी क्या चीज़ होगी जिसकी वजह से उसकी सारी की सारी क्लास इस वाले वर्ल्ड के अंदर रिकनेक्ट हो गई, ये सारी चीज़ें आपको इस वाले Anime के अंदर देखने को मिलेगी। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया Anime है और आपको ये वाला Anime डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। नंबर आठ, another world with my smartphone season two. तो कुछ दिनों पहले इस वाले Anime का सेकंड सीजन आया है। तो इस वाले Anime के अंदर जो अपना मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है वो गॉड की गलती की वजह से दूसरी दुनिया में रिकनेक्ट हो जाता है। तो उस वाले वर्ल्ड के अंदर रिकनेक्ट होने से पहले उसकी मुलाकात गॉड से होती है। वहाँ पर अपना मेन प्रोटैगनिस्ट गॉड से बोलता है कि मुझे इस वाले वर्ल्ड के अंदर अपना स्मार्टफोन अपने साथ में लेके जाना है, लेकिन इस वाले इसेकाई वर्ल्ड के अंदर ना ही बिजली रहेगी ना ही टावर्स रहेंगे सिग्नल के लिए। तो वहाँ पर गॉड उस वाले स्मार्टफोन को मैजिकल बना देते हैं। तो अभी एक इसेकाई वर्ल्ड में स्मार्टफोन ले जाने के बाद में क्या क्या सारी चीज़ें पॉसिबल है वो सारी चीज़ें आपको इस वाले Anime के अंदर देखने को मिलेगी। इस वाले Anime के अंदर कॉमेडी है और एक्शन भी है, तो आपको ये वाला Anime डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। Number nine, the legendary hero is dead. बोलने को तो ये वाला Anime एक फैंटेसी, इची और कॉमेडी Anime है, लेकिन ये वाला Anime पूरा का पूरा एक इसेकाई Anime वाली फील देता है। इस वाले Anime की शुरुआत भी थोड़ा सा रिकनेक्ट टाइप ही होती है, जहाँ पर स्टार्टिंग में अपना मेन प्रोटैगनिस्ट एक फार्मर रहता है, लेकिन एक दिन क्या होता है, एक लीजेंडरी हीरो आके अपने फार्मर के ट्रैप में जाके मर जाता है, जिसकी वजह से अपने मेन प्रोटैगनिस्ट के ऊपर कोई कर्स लगा देता है। जैसे ही अपना मेन प्रोटैगनिस्ट दूसरे दिन नींद से उठता है और वो देखता है कि वो लीजेंडरी हीरो की बॉडी में आ चुका है और उसकी बॉडी गायब हो चुकी है। तो अभी अपना मेन प्रोटैगनिस्ट काइंड स्टक हो चुका है लीजेंडरी हीरो की बॉडी में। अब जो सारी चीज़ें एक लीजेंडरी हीरो को करनी पड़ती है वो सारी की सारी चीज़ें अपने मेन प्रोटैगनिस्ट को करनी पड़ती है, और जब तक अपना मेन प्रोटैगनिस्ट डीमन किंग को हरा नहीं देता तब तक उसके ऊपर का कर्स कभी नहीं उतरेगा। ओवरऑल ये वाला Anime काफी ज्यादा फनी Anime है, इसके अंदर दुनिया भर की कॉमेडी आपको देखने को मिल जाएगी और एक्शन तो है ही इसके अंदर। ये वाला Anime भी आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो, काफी ज्यादा मजेदार Anime है। Number ten, dead mount dead play. Starting में इस वाले Anime के अंदर अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट रहता है उसको थोड़ा सा विलन टाइप दिखाया जाता है, जो कि एक इसे कहीं मैजिक वर्ल्ड के अंदर से नॉर्मल वर्ल्ड के अंदर रिकनेक्ट हो जाता है। नॉर्मल वर्ल्ड के अंदर रिकनेक्ट होने के बाद भी उसकी मुसीबतें कम नहीं होती बल्कि वो और बढ़ जाती है। जैसे ही वो रिकनेक्ट होता है और उसको पता चल जाता है कि जिस वाले बंदे के बॉडी में वो रिकनेक्ट हुआ है उस, उसके पीछे दुनिया भर के लोग पड़े और हर कोई उसको मारना चाहता है। ओवरऑल इस वाले Anime के अंदर आपको दुनिया भर की एक्शन देखने को मिल जाएगी और काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल तरीके से इस वाले एक्शन को एनिमेट करा गया है। तो ये वाला Anime भी न्यू जन Anime है, तो आपको इसको डेफिनेटली चेकआउट करना चाहिए। तो आज के इस Top 10 लिस्ट के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आ गया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप मेरे चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।